हेलो गाइस, जय हिंद। आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। आप सभी को एक स्वागत है अद्वैत एजुकेशन में यूनिवर्सिटी बाई गेट एकेडमी। जितने भी लोग जो AAI ATC का तैयारी कर रहे हैं, जिसके बारे में डिटेल्स शिशिर दास सर ने बताया था अभी कुछ दिन पहले ही, तो आप लोग अच्छे से डिटेल्स को देख लिए होंगे और उसके बारे में जान गए होंगे। और उसी के लिए आप लोगों को तैयारी करना है अपने एक सीट को पक्का करने के लिए। और उसी के लिए गेट एकेडमी में आप लोगों को मिलने वाला है क्या, बहुत ही अच्छा एक उपहार, बहुत ही अच्छा ऑफर, जिसमें आपको लाइव प्लस रिकॉर्डेड लाइव का कोर्स मिलेगा। एटीसी का पूरा आपको जीरो टू हीरो तैयारी करवाया जाएगा और ये क्लासेस जो होंगी, इस क्लासेस को आप सिक्स मंथ्स तक अवेल भी कर पाएंगे। अब आप बोलेंगे सर और क्या फ़ायदा है? फ़ायदा ये है ना कि पंद्रह तारीख तक के लिए ये कोर्स आपको मिलेगा मात्र पैंतीस सौ रुपये में। जैसे ही ये पंद्रह तारीख पार हो जाएगा, सोलह तारीख से ये कोर्स आपका हो जाएगा हाइक, इसका प्राइस बढ़ जाएगा। ठीक है, तो अगर आप अभी तक ये एटीसी का जो वैकेंसी आया हुआ है और उसमें तैयारी कर रहे हैं और गेट एकेडमी के साथ में नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से जुड़िए, क्योंकि गेट एकेडमी आपको सिलेक्शन के गेट तक लेकर के जाता है, है ना। आप तो जानते ही हैं, कोई भी एग्जाम होता है इंडिया का तो वहां पर आप लोगों के साथ में गेट एकेडमी हमेशा खड़ा रहता था, अभी भी खड़ा है। और अपने एक सीट को पक्का करने के लिए आप बुलंदियों के साथ जुड़िए और गेट एकेडमी के साथ में जुड़िए। आप जुड़ने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने मोबाइल के सर्च बार में जा करके W W W dot gate academy dot co dot in लिखना पड़ेगा और वहां पर आपको एक कोर्स शो होगा, जो कि कोर्स होगा एटीसी का, एयर ट्रैफिक कंट्रोल का। ठीक, उसको आप अवेल करेंगे तो पंद्रह तारीख तक अवेल करते तो पैंतीस सौ में मिलेगा, पंद्रह तारीख के बाद जैसे अवेल करते हैं तो उसमें आपको ये कोर्स का प्राइस हो जाएगा हाइक। ठीक, और अगर आप मान लीजिए आईओएस या एंड्रॉइड का कोई मोबाइल भी यूज़ कर रहे हैं तो आप उसके प्ले स्टोर में जाएंगे, वहां पर आप सर्च करेंगे गेट एकेडमी लाइव ऐप, वहां पर भी आपको ये कोर्स अवेल कर सकते हैं, वहां से भी आप, और ये कोर्स आपको वहां पर भी शो होगा। तो जल्दी से जाइए और इस कोर्स को जल्दी से अवेल करिए और गेट एकेडमी के साथ में अपने एटीसी में एक सीट को पक्का करिए, क्योंकि अगर मेरे द्वारा बताया जा रहा है तो इसमें थोड़ा सा हम और बता देते हैं स्पेशल टर्म्स। स्पेशल टर्म्स ये है ना कि जो विमानपत्तनम, भारतीय विमानपत्तनम जो है उसके द्वारा लाया गया ये वैकेंसी, ये सैलरी एक नंबर, लाजवाब, मस्त। आप देखेंगे ना तो खुश हो जाएंगे, आपको लगेगा वाव क्या सैलरी है। जैसे बोलते हैं ना, कोई भी जॉब का प्रिपरेशन करने के लिए आपको कुछ मोटिवेशन चाहिए तो मोटिवेशन आप यहाँ से ला सकते हैं। ठीक है, और ये कोर्स का वैलिडिटी भी जो होगा ना वो होगा सिक्स मंथ्स तक का। तो आने वाले और भी जो आपके एग्जाम्स रहेंगे ना उसमें भी आप इससे हेल्प ले सकते हैं। स्पेशली एटीसी के लिए ये बैच डिजाइन किया गया है। इसी क्रम में हम आप लोगों के साथ में जुड़े हुए हैं एक पॉलिटी के क्वेश्चंस को डिस्कस करने के लिए। अब आप बोलेंगे सर क्यों? क्योंकि इसमें पॉलिटी भी आता है। जनरल स्टडीज में एक पार्ट होता है जो कि होता है पॉलिटी का, राजनीति शास्त्र का, और उसी का क्वेश्चंस को हम डील करेंगे और आपको दिखाएंगे कि गेट एकेडमी आपके ज़िंदगी में कैसे नया सवेरा लेकर के आएगा। एक नई तरीके से हम लोग क्वेश्चंस को डील करने का तरीका देखेंगे। ठीक है, तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या कहता है वो देखते हैं हम लोग।
यहां पर क्वेश्चन जो है वो आपको दिख रहा होगा, क्वेश्चन कुछ आपको यहां पर शो हो रहा है, वो है इनमें से कौन से सातवें नंबर के राष्ट्रपति हैं। Which of the following is the number seven president? क्या वो ज्ञानी जैल सिंह है, क्या वो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन है, क्या वो जाकिर हुसैन है, क्या वो आर राधाकृष्णन है? सेम नाम इंग्लिश और हिंदी दोनों में है। अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो भी कोई बात नहीं, हम आपको बताते हैं और डील करने का एक नया तरीका बताते हैं। यहां पर जवाब जो हो जाएगा ना वो हो जाएगा option number A, Giani Zail Singh. ठीक है, ज्ञानी जैल सिंह जो थे ना वो सातवें नंबर के भारत के प्रेसिडेंट है। अब प्रेसिडेंट का अगर हम लोग बात कर लें तो प्रेसिडेंट आर्टिकल नंबर 52 में आता है। ठीक है, बावनवें नंबर के आर्टिकल में प्रेसिडेंट के बारे में बताया गया है, there shall be a president in India, Bharat में एक राष्ट्रपति होगा, और उसी के बारे में यहाँ पर डिटेल्स बताया गया है। ठीक, अब उसी आर्टिकल में प्रेसिडेंट के बारे में जो बताया गया उसमें सातवें नंबर के प्रेसिडेंट कौन हो जाते हैं, वो हो जाते हैं ज्ञानी जैल सिंह। अब आप बोलेंगे सर ये तो चलो आप बता दिए, लेकिन इसमें नया क्या है? ये तो हम भी सर गूगल से सर्च कर लेंगे, ये तो सर हम भी देख लेंगे कहीं ना कहीं से, सर बुक में हम रेंडमली एक सर्च कर लेंगे वहां पर भी हमको मिल जाएगा, है कि नहीं? लेकिन इसमें सर स्पेशल क्या है? देखिए स्पेशल क्या है, हम आपको एक बताते हैं ट्रिक कि सारे भारत में आज तक जितने भी राष्ट्रपति बने हैं ना उसको आप चुटकियों में याद कर लेंगे एक बेहतरीन से ट्रिक के साथ में। देखिए कैसे ट्रिक जो है अभी हम आपको लिखेंगे, और ट्रिक थोड़ा फनी भी है, और हाँ इसका दुरुपयोग मत करिएगा, जनहित में जारी, क्योंकि ये ट्रिक ना थोड़ा सा फनी है और इसका दुरुपयोग करने से थोड़ा सा लॉस भी हो सकता है। ट्रिक है, यहीं पर लिख देते हैं, हाँ, राजेंद्र राधा जा गिरे फिसल ना गया रे, सोचा कचड़ा आज पापी राम राम। यहां पर एक लाइन को आपको, एक सेंटेंस को आपको याद करना पड़ेगा। सेंटेंस है राजेंद्र राधा जागिरे फिसल ना गया रे, सोचा कचड़ा आज पापी राम राम। अब आप बोलेंगे सर ये सेंटेंस भी तो याद करना पड़ेगा। देखिए याद नहीं करना, हम आपको एक कहानी सुनाते हैं। राजेंद्र और राधा को आपको समझना है क्या है, ये लोग दोनों मतलब कपल्स हैं, ठीक है, ये लोग दोनों कपल से कहीं जा रहे थे, जाते जाते गिर गए, तो हम लोग चिढ़ाते हैं ना, फिसल ना गया रे, तो इसको चिढ़ा रहे, फिसल ना गया रे। फिर बोले सोचा कचड़ा आदमी है तुम लोग, और आज ही कुछ कचड़ा काम किया था, जिस कारण से कचड़ा आदमी लोग के लिए, गंदा काम करने वाले लोगों के लिए हम लोग बोलते हैं ना पापी है, राम राम छी छी थू थू, तो हम लोग बोल रहे हैं पापी राम राम, ठीक है। मतलब राजेंद्र और राधा कहीं जा रहे थे, जाते जाते फिसल करके गिर गए, तो गिर जाने के बाद हम लोग बोले फिसल ना गया रे, सोचा कचड़ा आज पापी राम राम। सोचा तुम लोग कोई कचड़ा काम किया था, वो पाप का भी काम था, और राम राम छी छी यार बहुत गंदा काम है। इसमें से आप भारत के जितने भी प्रेसिडेंट बने हुए हैं ना, सभी को याद कर सकते हैं। सारे प्रेसिडेंट आज तक जितने बने हुए हैं, और ये सारे के सारे फुल टाइम मेंबर्स के प्रेसिडेंट हैं, फुल टाइम में प्रेसिडेंट है। ये राजेंद्र से हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, आप लोग जानते हैं first president of India. Radha से हो जाएगा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जा से हो जाएगा जाकिर हुसैन, गिरे से हो जाएगा वीवी गिरी, आप लोग सुने भी होंगे। फिसल से हो जाएगा फखरुद्दीन अली अहमद, फिर ना से हो जाएगा नीलम संजीवा रेड्डी, गया से हो जाएगा ज्ञानी जैल सिंह, रे से हो जाएगा आर वेंकटरमन, सोचा से हो जाएगा शंकर दयाल शर्मा, कचड़ा से हो जाएगा के आर नारायणन, आर से हो जाएगा एपीजे अब्दुल कलाम, पापी में प से हो जाएगा प्रतिभा देवी सिंह पाटिल पहले से, और पी से हो जाएगा प्रणब मुखर्जी, और राम राम से हो जाएगा जो अभी हम लोगों के जो प्रेजेंट में प्रेसिडेंट है, जो अभी करेंट में प्रेसिडेंट है उनका नाम, जिनका नाम है रामनाथ कोविंद जी। अब काउंट करिए, अभी तक भारत में चौदह प्रेसिडेंट का सीक्वेंस है। टर्म वाइज में रामनाथ कोविंद जी फोर्टीन्थ नंबर के हैं और पर्सन वाइज में ये फिफ्टींथ नंबर के हैं। सॉरी, पर्सन वाइज में ये फोर्टीन्थ नंबर के और टर्म वाइज में ये फिफ्टींथ नंबर के हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। कैसे? क्योंकि एक जो राजेंद्र प्रसाद है ना, ये दो टर्म के लिए बने थे, इसलिए टर्म वाइज में ये पंद्रहवें नंबर के हो जाएंगे और पर्सन वाइज में चौदहवें नंबर के, ठीक है। काउंट करिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, हो गया ना। तो ये चौदह प्रेसिडेंट आज तक जो भारत में बने हैं ना, सभी का नाम है। अब आपसे सातवां नंबर पूछा गया था, one two three four five six seven, तो गया से क्या था भाई, ज्ञानी जैल सिंह था, हम लोग ऑप्शन ए को हिट किए थे। फिर सात के बाद आठ नौ दस ग्यारह ग्यारह बारह तेरह, और ये हो गए फोर्टीन्थ नंबर के रामनाथ कोविंद जी। तो इस प्रकार से आप पूरे प्रेसिडेंट को याद कर लिए, सारे प्रेसिडेंट का सीक्वेंस याद कर लिए। आपसे अगर आएगा मान लीजिए कि चौथे नंबर के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम बताइए, तो ये हो जाएगा वीवी गिरी, वेंकट वराह रमन गिरी, आप लोग नाम सुने होंगे ना वीवी गिरी, ये वही है, ठीक है। फिर गया से हो जाएगा क्या, ज्ञानी जैल सिंह, हम लोग देख ही लिए सातवें नंबर में। सोचा से हो जाएगा नौवें नंबर के कौन, शंकर दयाल जी शर्मा, ठीक। तो ये सारे प्रेसिडेंट का हम आप लोगों को सीक्वेंस इस प्रकार से बता दिए। यहां से अगर क्वेश्चन आएगा ना तो आप लोग यूं चुटकियों में डील कर लेंगे, बस यही डिफरेंस है। इसीलिए आपको बोल रहे हैं कि गेट एकेडमी के साथ में जुड़िए और अपने सिलेक्शन के गेट तक पहुंचिए, क्योंकि यहाँ पढ़ाने का तरीका ना आपका चेंज होने वाला है।
पढ़ने का तरीका, सोचने का तरीका, एकदम जानने का तरीका और एकदम अच्छे से सीखने का तरीका आपका चेंज होने वाला है। तो जल्दी से जाइए और गेट एकेडमी के लाइव ऐप को डाउनलोड करिए और जल्दी से ये AAI ATC की जो वैकेंसी आई हुई है ना, उसमें आने वाले आगामी एग्जाम में अपने एक सीट को पक्का करिए। ठीक है, हम लोग और भी आगे मिलेंगे और इसी क्रम में हम लोग जुड़ते भी रहेंगे। ठीक है, आगे भी हम लोग देखेंगे कि कैसे कैसे क्वेश्चंस और आपके AAI ATC में प्रीवियस ईयर में आए हुए थे। ये भी एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन था। ठीक है, तो ऐसे ही कैसे कैसे क्वेश्चंस को हम लोग डील करेंगे वो सारे के सारे चीज़ को हम लोग देखेंगे आगे भी। कुछ कुछ जो वीडियोस आप लोगों को मिलेगा इसी चैनल में। ठीक, तो बस यही कहना है कि जल्दी से फॉर्म अगर भर लिए हैं तो जल्दी से परीक्षा का जो तैयारी है ना वो भी चालू कर दीजिए। अपने एग्जाम का प्रिपरेशन अच्छे से चालू कर दीजिए गेट एकेडमी के साथ में। और इसी क्रम में हम आप लोगों के साथ जुड़ेंगे जनरल स्टडीज़ के साथ में। पूरा जनरल स्टडीज़ का जो भी सब्जेक्ट हम आपको पढ़ाएंगे ना, हम और एक सर और पढ़ाएंगे, तरुण सर भी, तो वो सारा चीज़ आप लोगों का क्लियर होगा। ठीक है, और भी बेहतरीन तरीके से आप सर का भी वीडियोस देखे होंगे जनरल स्टडीज़ वाला। बस यही कहना है कि जल्दी से जाइए और गेट एकेडमी के लाइव ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और इस ऑफर को जल्दी से अवेल कर लीजिए 15 तारीख से पहले पहले। मिलते हैं हम लोग फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।